आज के न्यूज़पेपर की हम शुरुआत करेंगे पीआईबी की न्यूज़ के साथ में। इसके बाद हम the Hindu की प्रमुख खबरें देखेंगे और इसके बाद में हम दो महत्वपूर्ण एडिटोरियल देखने वाले हैं। ठीक है, पहला जो एडिटोरियल हम देखेंगे वो है international north south transport corridor से संबंधित। ये कॉरिडोर आखिर है क्या? इस कॉरिडोर में यदि भारत इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो भारत को कौन-कौन से फ़ायदे होने वाले हैं? ठीक है, क्या ये चीन का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको काउंटर कर पाएगा? ये सारे क्वेश्चन का जवाब हम इस आर्टिकल में देख पाएंगे। कुल मिलाकर के ये जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है चाइना का, उसको काउंटर करने के हिसाब से आप समझ लीजिए भारत पार्टिसिपेट कर रहा है। सेकंड नंबर का जो हमारा आर्टिकल रहेगा वो रहेगा डब्ल्यूटीओ से संबंधित, विश्व व्यापार संगठन से संबंधित ये आर्टिकल छपा है, जिसमें बताया जाता है कि भारत ने कहा था कि हम हमारा जो अनाज है, जो हमारी गवर्नमेंट खरीदी है, इस अनाज को हम जो है बेचना चाहते हैं। कुछ टाइम पहले तो ऐसी खबर आई थी कि भारत ने अपना एक्सपोर्ट बंद कर दिया है और आज के टाइम में गवर्नमेंट ये कह रही है कि हम अपना एक्सपोर्ट चालू करना चाहते हैं, आप इसकी परमिशन दीजिए। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो डब्ल्यूटीओ से भारत गेहूं में छूट की डिमांड कर रहा है, ये कोई आसान काम नहीं है, काफ़ी जोखिम भरा ये काम है, ऐसा यहाँ पर बताया जाता है। पीआईबी की पहली खबर हम देखने वाले हैं कॉमनवेल्थ गेम से रिलेटेड। राष्ट्रमंडल खेलों से संबंधित ये न्यूज़ आई है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, ठीक है, जेरमी लारीनुंगा, इन्होंने इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। इसी के चलते चलते पूरे देश में और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इनको बधाई दी गई है। ठीक है, जेरमी लालरीनुंगा आइजोल मिजोरम के एक भारतीय वेट लिफ्टर हैं। ठीक है, इन्होंने ब्यूनस आयर्स में 2018 ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। और हाल ही में बताया जा रहा है कि अभी हाल ही में जो कॉमनवेल्थ गेम चल रहे हैं, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में इन्होंने भारोत्तोलक मतलब वेट लिफ्टिंग में स्वर्ण पदक भारत को दिलाया है। और काफ़ी कम उम्र है इनकी, ये इनकी पिक्चर है, इनको आप देख लीजिए। सेकंड नंबर की न्यूज़ हम देखने वाले हैं, एक, एक एक्सरसाइज से संबंधित ये न्यूज़ है जो कि भारत और ओमान के बीच में आयोजित की जाती है। ठीक है, ओमान की जो रॉयल आर्मी है वो इसके साथ साथ में इंडिया की आर्मी एक्सरसाइज करेगी अल नजाह चौथे नंबर की एक्सरसाइज को। ये चौथे नंबर का एडिशन है India Oman joint military exercise का, जिसका नाम रखा गया है अल नजाह 4। ठीक है, ये ओमान और इंडिया के बीच में एक्सरसाइज होने वाली है।
इंडियन आर्मी इसमें पार्टिसिपेट करेगी और उनकी तरफ से royal army of Oman participate करने वाली है। आगे बताया जा रहा है इसका शेड्यूल रखा गया है कहाँ पर, foreign training node of Mahajan field firing ranges Rajasthan. Date बताई गई है एक से लेकर के तेरह अगस्त 2022 के बीच में। इसमें रॉयल आर्मी ऑफ ओमान का दल शामिल होने वाला है, जिसमें शामिल हैं सिक्सटी पर्सनल, ठीक है, साठ लोगों का एक दल आएगा। कहाँ से? From the Sultan of Oman parachute regime, Oman Sultan of Oman parachute regime से ये साठ लोगों का दल आने वाला है, आ चुका है हमारी एक्सरसाइज वाली लोकेशन में। इंडियन इंडियन आर्मी अपनी तरफ से रिप्रेजेंट करेगी। कहाँ के ट्रूप्स रहेंगे इसमें शामिल रहेंगे, सैनिक शामिल रहेंगे हमारे अठारह मर्चेंडाइज इन्फेंट्री बटालियन के, ठीक है। और इसका जो प्रीवियस एडिशन था एक्स अल नजाह चार, इसको ऑर्गेनाइज करे थे मस्कट में बारह से लेकर के पच्चीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को बीच में। ये एक्सर करी एक्सरसाइज करी जा रही है ताकि इसमें इंक्लूड किया जा सके कुछ प्रोफेशनल इंट्रैक्शन होएगा, ठीक है, उधर के प्रोफेशनल हमारे इधर के प्रोफेशनल आपस में बातचीत करने वाले हैं। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ावा देना है ताकि जो ड्रिल्स है और प्रोसीजर्स है उसको अच्छे से किया जा सके। इस्टेब्लिशमेंट की बात करी जा रही है jointly command and control structure की। इसके साथ साथ में एलिमिनेशन किया जाएगा टेररिस्ट थ्रेट को, मतलब कि जो आतंकवादी खतरा है उससे हम कैसे करके निपट सकें, उसको कम कर सकें, इसके लिए भी इसमें प्रयास किया जाएगा। ये जो जॉइंटली एक्सरसाइज चालू होगी ये फोकस करेगी ताकि काउंटर किया जा सके टेररिज्म ऑपरेशन को। इसके साथ साथ में regional security operation, peace keeping operation under United Nation charter. United Nation charter जो चीज़ें कहता है कि हमें ये कदम उठाने हैं, उस हिसाब से ही ये एक्सरसाइज काम अपना करेगी, ठीक है। इसमें ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजिंग होगा joint physical training schedule, tactical drills भी इसमें शामिल हैं। इसके साथ साथ जो टेक्निक और प्रोसीजर्स हैं ये सब शेड्यूल में इसके शामिल किए गए हैं। टैक्टिकल का मतलब होता है युद्ध संबंधी या फिर सामरिक। अब ये जो कंप्रहेंसिव ट्रेनिंग प्रोग्राम की हम बात कर रहे हैं, इसका कल्मिनेशन हो जाएगा, मतलब समापन हो जाएगा 48 आवर्स लॉन्ग वैलिडेशन एक्सरसाइज में। इसमें इन्वॉल्व रहेगा क्या क्या, इस्टेब्लिश किया जाएगा joint mobile vehicle check post को, ठीक है। एक जॉइंट मोबाइल व्हीकल चेक पोस्ट को इस्टेब्लिश किया जाएगा, ठीक है। जॉइंट कॉर्डोन, जॉइंट कॉर्डोन मतलब एक घेरा, सर्च ऑपरेशन जब आप करते हो तो घेरा लगाते हो, तो इस प्रकार का घेरा, सर्च ऑपरेशन भी इसमें शामिल है। जॉइंटली जो मिलिट्री एक्सरसाइज हम कर रहे हैं इसका एम बताया गया है कि हम इससे इन्हेंस कर पाएंगे लेवल ऑफ डिफेंस कोऑपरेशन को इंडियन आर्मी और रॉयल आर्मी ऑफ ओमान के बीच में। इससे जो फर्दर मैनफीस्ट है enhancing bilateral relation between the two nation, इससे हमारे दोनों देशों के बीच के जो संबंध है ना और भी ज़्यादा मजबूत होने वाले हैं। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं सी जे डी ए, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण। इस अथॉरिटी के बारे में कुछ बेसिक जानकारी हम देख लेते हैं। हिंदी में केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण इसको बोलते हैं और अंग्रेजी में बोलते हैं सेंट्रल जू अथॉरिटी, शॉर्टकट में कहें तो सी जेड ए। ये एक प्रकार से स्टैट्यूटरी बॉडी मानी जाती है। ये काम करती है ministry of environment, forest and climate change के अंडर में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये वेबसाइट दी गई है H T T P S C Z A N I C dot in, इसकी वेबसाइट है। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बयानवे में। एक अमेंडमेंट किया गया था Indian wild life protection act उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है, ताकि हम ओवरसी कर सकें, ओवरसी कर सकें मतलब देख रेख कर सकें, to oversee functioning of Indian zoos. Bharat में जो चिड़ियाघर हैं, जू हैं, उनकी देखरेख करने का काम ये प्राधिकरण करेगा। इसके अलावा complement wild life conservation strategies, wild life conservation की कौन-कौन सी स्ट्रेटजी हमें बनाना है, कैसे करके हम संरक्षण कर सकते हैं, इस प्रकार की नीतियाँ बनाने का काम भी ये करता है। अब इसके जो गाइडिंग ऑब्जेक्टिव रहता है सी जी एड का, वो ये है कि इंश्योर करना बेस्ट प्रैक्टिसेस को, हाउसिंग, अपकीप, हेल्थ केयर, किनका, एनिमल्स का। इंडियन जू में जितने भी एनिमल हैं उन, उनके लिए हाउसिंग की व्यवस्था, इसके अलावा उनकी देखरेख करना, उनका हेल्थ केयर पर ध्यान देना, इतनी सारी चीज़ें इसके अंतर्गत में की जाती हैं। As on today C Z A recognise करती है एक सौ सैंतालीस जूस को। Zoos carry out a multitude of activities ranging from conservation awareness, display of rare fauna, rescue and rehabilitation, इसके अलावा conservation, breeding programme for threatened species. तो जू के माध्यम से कई सारी एक्टिविटी की जाती हैं, कंजर्वेशन का काम होता है, अवेयरनेस फैलाई जाती है, ठीक है। ऐसे फ्यूना को जिनको आप कभी देखे नहीं हैं उनको प्रदर्शित किया जाता है जू के माध्यम से। रेस्क्यू और रिहेबिलाइजेशन के काम भी करे जाते हैं, जैसे कि कोई यदि लग रहा है हमें कि इन प्राणियों की संख्या कम हो रही है इन जानवरों की, तो उनको रेस्क्यू किया जाएगा, उनको कंजर्व करने का काम किया जाएगा, उनकी ब्रीडिंग कराई जाएगी ताकि उनकी तादाद को बढ़ाया जा सके। न्यूज़ की यदि हम बात करें तो केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की उनचालीसवीं नंबर की बैठक का आयोजन किया गया था। ठीक है, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। इसमें शामिल थे केंद्रीय पर्यावरण वन जलवायु जल पर, जलवायु परिवर्तन मंत्री श्री भूपेंद्र यादव ने इसकी अध्यक्षता किया था। इसमें बताया जा रहा है कि क्या-क्या चीज़ यहाँ पर महत्वपूर्ण मुद्दे रहे थे। 2021-22 के दौरान सी सी जेड ए की निम्नलिखित गतिविधियों से सदस्यों को उन्होंने अवगत कराया गया था। जैसे इस अथॉरिटी ने 18 जू का मूल्यांकन किया था और जू के लिए 10 मास्टर प्लान को मंजूरी दी थी। हमारे जो भारतीय चिड़ियाघर हैं यहाँ पर संरक्षण, प्रजनन, संरक्षण शिक्षा के प्रयोजनों के लिए उनहत्तर राष्ट्रीय और 10 अंतर्राष्ट्रीय जानवरों को इधर से उधर भेजा गया या फिर वहाँ से यहाँ हमने लेकर के आए थे। ठीक है, जू दुनिया में पहली बार चिड़ियाघर का प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन मतलब एम ई ई चिड़ियाघर 39 मान्यता प्राप्त चिड़ियाघरों में किया गया है। पीआईबी के बाद हम द हिंदू की प्रमुख खबरों को देख लेते हैं। पहली न्यूज़ आई है नई दिल्ली से। ठीक है, Arora as a police commissioner नियुक्त कर दिए गए हैं। 1988 बैच के तमिलनाडु कैडर के आईपीएस ऑफिसर पहले एज ए डायरेक्टर जनरल के रूप में काम कर रहे थे आईटीबीपी में। संजय अरोड़ा सत्तावन साल इनकी उम्र बताई जा रही है। Indian police service IPS officer हैं। ठीक है, जो कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे स्पेशल टास्क फोर्स में। ठीक है, जिसने क्रैकडाउन किया था on the notorious Veerappan gang. जो वीरप्पन गैंग थी, ठीक है, उसको क्रैकडाउन करने का भार इनको दिया जाता है। और फिर इन्होंने रिसीव किया था चीफ मिनिस्टर की गैलेंट्री मेडल को इसी काम के लिए। इनको अपॉइंट कर दिया गया है as a new Delhi police commissioner के रूप में। ठीक है, संडे के दिन एक फॉर्मर डायरेक्टर जनरल डीजी कहाँ के? इंडो तिब्बतियन बॉर्डर आईटीबीपी के 1988 बैच के ये ऑफिसर रहे हैं तमिलनाडु कैडर के। इन्होंने प्ले किया था एक महत्वपूर्ण role in the forming of special security group SSG के फॉर्मेशन में इन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण रोल निभाया था, ठीक है, जिसने प्रोवाइड किया था protection to the chief minister of Tamil Nadu during the time when the liberation tiger of Tamil Eelam was active. उस टाइम में एक जो ग्रुप था, इस समय इन्होंने तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया था एक एसएसजी को क्रिएट करके। मंडे के दिन से ये अपना चार्ज ग्रहण कर लेंगे और कंटिन्यू रहेंगे जब तक कि आर्डर नहीं आ जाता, ठीक है। इनका रिटायरमेंट का बताया जा रहा है 2025 तक। एक ये ग्रेजुएट थे with a BTech degree in electrical and electronic engineering. कहाँ से किए थे उन्होंने ये degree? Malviya national institute of technology Jaipur से। मिस्टर अरोड़ा ने सर्विस दिया था आईटीबीपी में on deputation as a commandant उन्नीस सौ संतानवे से 2002 के बीच में, ठीक है। वो कमांडेंट रहे थे आईटीबीपी बटालियन मातली उत्तराखंड में उन्नीस सौ संतानवे से लेकर के 2000 के बीच में। ईडी न्यू अपने काम में कंटिन्यू है, सर्च ऑपरेशन कंटिन्यू ईडी का जारी है, ठीक है। अभी बंगाल में सर्च ऑपरेशन चल रहा था इनका, ठीक है, जहाँ पर ममता बनर्जी की गवर्नमेंट। अब बारी आ गई है महाराष्ट्र में शिवसेना गवर्नमेंट की। तो शिवसेना की तरफ से जो संजय राउत लीडर हैं उनके ऊपर छापेमारी की जा रही है, उनके ऊपर कई प्रकार के आरोप दर्ज किए गए हैं। ईडी जिसका मतलब होता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट या फिर directorate general of economic enforcement, इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में कहें तो प्रवर्तन निदेशालय या फिर आर्थिक प्रवर्तन महानिदेशालय होता है। ईडी भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अंतर्गत एक स्पेशल जांच एजेंसी है। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। पांच इसके क्षेत्रीय कार्यालय मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, कलकत्ता और दिल्ली। भारत में आर्थिक कानूनों को लागू करने, आर्थिक मामलों से लड़ने के लिए एक कानून प्रदर्शन एजेंसी बनाई गई है, जिसको हम आर्थिक खुफिया एजेंसी बोलते हैं, ठीक है। प्रवर्तन निदेशक इसके प्रमुख माने जाते हैं। ये Indian revenue service, Indian corporate law service, Indian police service और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के अधिकारियों से मिलकर के बनता है। इसके जो निदेशालय होते हैं क्षेत्रीय कार्यालय, मतलब अहमदाबाद, बेंगलोर, चंडीगढ़, चेन्नई, कोच्चि, दिल्ली, पणजी, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जालंधर, कलकत्ता, लखनऊ, मुंबई, पटना और श्रीनगर आते हैं, ठीक है। इनके हेड रहते हैं संयुक्त निदेशक।
निदेशालय में कुछ उप क्षेत्रीय ऑफिस भी आ जाते हैं, जैसे कि भुवनेश्वर, कोझिकोड, इंदौर, मदुरै, नागपुर, इलाहाबाद, रायपुर, देहरादून, रांची, सूरत, शिमला। आप ये कह सकते हो कि पूरे देश भर में ईडी के आदमी फैले हुए हैं। हिस्ट्री की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 1 मई 1956 को, जबकि फेरा एक्ट 1947 विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है, यदि इन प्रकार के कानूनों का उल्लंघन किया जाता है तो इसके लिए हम एक एजेंसी का निर्माण करें। 1957 में इस यूनिट का प्रवर्तन निदेशालय के रूप में फिर से नाम कर दिया गया था और मद्रास में इसकी एक और शाखा खोली गई थी। राइट्स की यदि हम बात करें तो ये फेरा प्रवर्तन विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम 1973 के अंतर्गत काम करता है। इसको हम फेरा कानून बोलते हैं। फिर 1 जून 2000 को फेमा कानून आया। कुछ समय के बाद फेमा से संबंधित सभी मामले ईडी को दे दिए गए थे। हाल में यदि देखा जाए ईडी फेरा और फेमा, फेरा मतलब 1973 और फेमा मतलब 1999 के अंतर्गत कार्यवाही करता है। जहाँ कहीं भी लग रहा है कि कानून का उल्लंघन हो रहा है फेमा के अंतर्गत सूचनाएं को प्राप्त करेगा। ये सूचनाएं से केंद्रीय और राज्य सूचना अभिकरणों की शिकायतों से प्राप्त होती हैं, ठीक है। इसके अलावा जो हवाला है, फॉरेन एक्सचेंज रैकेटरिंग है, निर्यात प्रक्रियाओं का पूरा नहीं होना, विदेशी विनिमय का गैर प्रत्यावर्तन करना, ये सारे इसमें काम आ जाते हैं। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाले पेज से हम देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण डेटा को, जो कि बता रहा है कि भारत सरकार यदि किसी प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को तैयार कर रही है तो वो किस प्रकार से महंगा से महंगा होते जाता है। महंगा इसीलिए होता है क्योंकि उसमें डिले हो रहा है, ठीक है। तो 384 प्रोजेक्ट ऐसे हैं, किसमें से? 1514 प्रोजेक्ट में से, ठीक है, जिसमें लगभग 150 करोड़ रुपए का या फिर इससे ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया गया है। तो ऐसे प्रोजेक्ट में लगभग 4.66 लाख करोड़ रुपया की हमें क्या देखने को मिली है, हाइक देखने को मिली है, ओवररन, कॉस्ट ओवररन हमको देखने को पड़ा, इतना नुकसान हमको हुआ है। ऐसा कहना है ministry of statistics and programme implementation का, जो कि मॉनिटर करते रहता है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को, कितना, लगभग 150 करोड़ का एंड एबव को, ठीक है। इसने इस बात को भी इंफॉर्मेशन दी है कि लगभग 713 इस प्रकार के ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि डिले हुए हैं।
अब जो एक्सपेंडिचर है वो हमें कैसा दिखाई दे रहा है इन प्रोजेक्ट के लिए, जून 2022 का वो था तेरह लाख तीस हज़ार आठ सौ पचासी crore, which is fifty one point four three percent of the anticipated cost of this project. मतलब कि ये जो इतना पैसा खर्च हुआ है और जितनी हम बात कर रहे हैं उसका ये मात्र fifty one point four three percent बताया जा रहा है। अगली न्यूज़ हम देखने वाले हैं एच ए एल कंपनी से रिलेटेड, ठीक है। ये एक सार्वजनिक क्षेत्र की सरकारी कंपनी है एच ए एल। ये सप्लाई करने वाली है बारह L U H light utility helicopter हमारी भारतीय सेना को, ठीक है। आर्मी ये चाह रही है कि वो एक्वायर कर ले ग्यारह और अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर को, ताकि हमारी जो सेना है और भी ज़्यादा मजबूत हो सके। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड ने रिसीव कर लिया है क्या, लेटर ऑफ इंटेंट, किससे, the service for the manufacturer of बारह लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर, ठीक है। एक लेटर उसको मिल गया है जिसमें ये बताया गया है कि भारत सरकार खरीदेगी इससे बारह L U H S light utility helicopter. इन हेलीकॉप्टर को डिज़ाइन और डेवलप किया जाएगा इंडिजिनसली, मतलब भारतीय मूल रूप से। At the same time nine light combat helicopter L C H, ठीक है, इनको मैन्युफैक्चर्ड किया जाएगा against the sanction of पंद्रह limited series production L S P variants and are in the process of being handed over to the services. कुछ कुछ रक्षा उत्पाद उपकरण हैं जिनके ऊपर गवर्नमेंट ने सेक्शन लगा दी है कि अब हम बाहर से नहीं मंगवाएंगे, इनको हम अपने देश में ही बनाएंगे। वो उसमें से कौन आ जाता है, limited series production variants. Army negotiation कर रही है ताकि एक्वायर कर सके ग्यारह और Apache A H sixty four E attack helicopter from U S. मतलब कि जो अपाचे हेलीकॉप्टर है वो भारतीय सेना खरीदेगी किससे, अमेरिका से, जिनकी संख्या है ग्यारह। प्रोडक्शन का काम चालू हो गया है। इसके अलावा दो जो हेलीकॉप्टर हैं वो अभी एडवांस स्टेज में पहुंच गए हैं कंप्लीटेशन की, ऐसा इस कंपनी के सोर्स की तरफ से कंफर्मेशन किया गया है।
नेक्स्ट न्यूज़ हम देखने वाले हैं असम से। असम की एक योजना है ओरुनोदोई स्कीम। असम का जो ट्राइकोलर प्लान्स है, ट्राइकोलर मतलब होता है झंडा, इसके अंतर्गत जो बेनिफिशरी हैं इनको अठारह रुपये एक्स्ट्रा दिया जाएगा ताकि वो झंडा खरीद सकें। लगभग बाईस लाख बेनिफिशरीज किस स्कीम के? ओरुनोदोई स्कीम के। असम में ये लोग अठारह रुपये एक्स्ट्रा प्राप्त करेंगे अगस्त के महीने के लिए ताकि ये खरीद सकें नेशनल फ्लैग और टू। असम गवर्नमेंट ट्रांसफ़र करने वाली है एक हज़ार रुपया as a monetary benefit to the bank account of economically weak woman. ऐसी महिलाएँ जो कि गरीब हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, उनके बैंक अकाउंट में एक हज़ार रुपया एज ए मॉनेटरी बेनिफिट के रूप में असम की गवर्नमेंट डालने वाली है। ये काम किया जाएगा tenth of every month under Orunodoi scheme, मतलब कि हर महीने की दस तारीख को ये पैसा उनको दे दिया जाएगा। हम ट्रांसफ़र करेंगे एक हज़ार अठारह to the account of each Orunodoi beneficiaries for August so that they can buy a national flags for gifting. National flag खरीदने के नाम पर गवर्नमेंट उनको आर्थिक मदद दे रही है, ऐसा कहना सेमंत हेमंत बिस्व शर्मा का। इस एक्स्ट्रा अमाउंट से फ़ायदा क्या होने वाला है? ठीक है, राजनीतिक पार्टियों को तो फ़ायदा होने वाला ही है, लेकिन ये जो एक्स्ट्रा अमाउंट है ना, प्रत्येक बेनिफिशरी को ये कहेगा कि आप जो है एक बड़ा सा नेशनल फ्लैग ले सकते हो, ठीक है, जिसकी कीमत अठारह रुपये है, या फिर दो छोटे छोटे झंडे ले सकते हो जिसकी कीमत नौ रुपये है। संडे के दिन फिक्स्ड डिपॉजिट सर्टिफिकेट ऑफ साढ़े सात लाख रुपए का इसको हैंडओवर कर दिया गया था over two eight childrens who lost both parent to COVID nineteen. Covid nineteen के चलते चलते जिन बच्चों, जो बच्चे अनाथ हो गए हैं, ठीक है, उनको एक फिक्स अमाउंट का डिपॉजिट सर्टिफिकेट लगभग साढ़े सात लाख रुपए का हैंडओवर कर दिए हैं अनाथ बच्चों को। स्कीम है मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना। इस स्कीम के अंतर्गत पैंतीस सौ रुपया as a interest on the deposit, जो राशि जमा करी गई है उसमें ब्याज मिल रहा है आपको पैंतीस सौ रुपये का। Would be credited in the bank account of each child until they attain the twenty four age of years. चौबीस साल की उम्र होते होते तक आपको उस राशि का ब्याज भी मिलते रहेगा।
फॉरेन वाले पेज से चाइना की एक न्यूज़ हम देखने वाले हैं जो बताती है कि चाइना ने एक रॉकेट भेजा था हमारी धरती से, उसके कुछ कचरा, उसका कुछ मलबा जो है धरती में आकर के वापस गिर गया है। लेकिन यहाँ पर हमें किसी भी प्रकार की डिटेल शेयर नहीं की गई है about objects descent irresponsibles and risky, ऐसा कहना है नासा। नासा इसकी आलोचना करता और कहता है कि इस प्रकार जो आप इररिस्पॉन्सिबल हो रहे हो, इसके लिए आपने किसी भी प्रकार की डिटेल शेयर नहीं की है। चाइना की बूस्टर रॉकेट, ठीक है, इसने एक अनकंट्रोल्ड रिटर्न किया है, मतलब कि पृथ्वी पर ये फिर से आ गया है सैटरडे के दिन। ये बात पता चली है leading US official to chide Beijing for not sharing information about the potentially hazardous object descent. America उसके ऊपर आरोप लगा रहा है कि इस प्रकार की घटनाएं घटित हो जा रही हैं और आप दुनिया को किसी प्रकार की खबर नहीं दे रहे हैं। इस बात को लेकर के अमेरिका ने चढ़ाई कर दी है। अमेरिका का जो स्पेस कमांड है उन्होंने क्या कहा, can confirm confirm the People's Republic of China, क्या चाइना ये कंफर्म कर सकता है लॉन्ग मार्च फाइव बी, जिसको सी जेड फाइव बी बोलते हैं, re entered over the Indian Ocean at approx दस पैंतालीस A M, M D T on सात ऑब्लिक तीस, ऐसा यूएस मिलिट्री यूनिट का कहना है। इसके बाद हम देखने वाले हैं प्रमुख editorial को, जो कि पहला editorial हमारा एक कॉरिडोर को लेकर के है, मतलब कि एक व्यापार मार्ग से संबंधित ये editorial है। इसमें बताया जा रहा है कि जिस प्रकार से चाइना अपने व्यापार को बढ़ावा देने के लिए रो belt and road initiative launch कर रहा है, ठीक उसी प्रकार से इंडिया भी कुछ सहयोग दे रहा है रसिया के साथ में। इंडिया, ईरान, अजरबैजान और फिर रसिया, ये इस कॉरिडोर को लेकर के ही हम बात करने वाले हैं इस editorial में। कौन-कौन से इससे फ़ायदे हैं, ठीक है, इसको बनाने का रीज़न क्या है, ठीक है, ये सारी बातें इस editorial में हम देख लेंगे। International north south transport corridor, जिसका उद्देश्य है यूरेशिया को एक साथ लाना, एक प्रशंसनीय पहल है। आप 250 शब्दों में इसका आंसर लिखेंगे जो कि पूछा जाएगा आपसे। The international north south transport corridor, जिसका एम है, उद्देश्य है यूरेशिया के देशों को आपस में कनेक्ट करना, ज़्यादा से ज़्यादा दोनों देशों के बीच में व्यापार हो सके, ठीक है, तो ये यूरेशिया को क्लोज़र लाएगा, ये लाउडेबल इनिशिएटिव मानी जा रही है। यूरेशिया को कैसे करके करीब लाया जा सकता है।
पिछले ही हफ्ते की बात है, रेल फ्रेट डॉट कॉम में क्या रिपोर्ट आई थी सामने, लगभग 40 फीट का कंटेनर्स जिस जो कि वुड लेमिनेटेड सीट वाला है, इसने क्रॉस किया था कैस्पियन सागर को। कहाँ से? रसिया का आस्त्राखान पोर्ट से, और एंटर किया था ईरान के अंजाली पोर्ट में। फिर कंटिन्यू ये साउथ की तरफ बढ़ा और अरब सागर में आया। फिर एंटर कर गए कहाँ पर? बांदार अब्बास में, और फिर eventually reach Nhava Sheva port Mumbai में। नहा शिवा पोर्ट, इसका पूरा रास्ता बताया जा रहा है इस रूट का, जो कि इस कॉरिडोर की मैप को बताता है। सबसे पहले कहाँ से चालू हुआ? ये चालू हुआ था रसिया का आस्त्राखान पोर्ट से, फिर आ गया ईरान का अंजाली पोर्ट आ गया, फिर कंटिन्यू आया अरेबियन सागर में घुसा और एंटर कर गया था बांडर अब्बास में, फिर चला गया था ये मुंबई के बंदरगाह में। ये जो रास्ता आप देखें इस जहाज़ के, ये इस बात को सिग्नल कर रहा है कि I N S T C को लॉन्च कर हम करने वाले हैं। Launch of international north south transport corridor. इसकी लंबाई बताई जा रही है 7200 किलोमीटर और ये multi modal transport corridor system है जो कि कंबाइन कर देगा रोल, रेल और मैरीटाइम रूट को। रोड के माध्यम से भी कनेक्ट करेगा, रेल को भी कनेक्ट करेगा और समुद्री रास्ते को भी कनेक्ट करने वाला है। रसिया, इंडिया, सेंट्रल एशिया से होते हुए आएगा और ईरान को। रसिया, इंडिया और ईरान इसके मेन पार्टनर माने जा रहे हैं। माना जा रहा है कि ये जो कॉरिडोर है, ठीक है, ये क्या है, कंसोलिडेट है, कंसोलिडेट करेगा, मजबूत करेगा emerging Eurasian free trade area को। मतलब कि फ्री ट्रेड को हम कैसे करके बढ़ावा दे सकते हैं, इसको ये कंसोलिडेट करने का काम करेगा, मतलब मजबूती ये प्रोवाइड करने वाला है। कौन-कौन से फ़ायदे हैं I N S T C के बनाने से लेकर के? पहले नंबर का बात ये है कि इसकी जो लॉन्चिंग है ये प्रोवाइड करती है missing pieces of the puzzle about India's refusal to condemn Russia's invasion of Ukraine. एक बात यहाँ से ये क्लियर नहीं हो पा रही है, ये अनजु-, अनसुलझी पहेली थी कि आखिर रसिया ने, इंडिया ने रसिया की आलोचना क्यों नहीं की यूक्रेन के ऊपर अटैक करने को लेकर। इंडिया का डिसीजन को इस प्रकार से एक्सप्लेन किया गया कि इसकी जो मिलिट्री रिलायंस है रसिया के ऊपर, इसी के चलते चलते उसने ऐसा डिसीजन लिया था, ठीक है। इसका एम ये रखा गया था कि आपको ओपन करना है अल्टरनेटिव सप्लाईज। एक सप्लाई यहाँ से आ रही है, दूसरी सप्लाई आप कहीं और से मंगवा सकते हो। किस चीज़ की? Oil, gas and a legacy of its non alignment. एक तरफ को वो दूसरा रास्ता खोज रहा है, दूसरी तरफ उसको नॉन अलाइनमेंट का भी ध्यान रखना है कि हम किसी के ग्रुप में शामिल नहीं होंगे। जैसे कि अमेरिका ने नाटो ग्रुप बना लिया है, ऐसे कई प्रकार के जो संगठन हैं उसमें भारत शामिल नहीं होगा। इसके लीगल फ्रेमवर्क को आप देख लीजिए, ठीक है। ये जो कॉरिडोर है, इस कॉरिडोर के लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया गया था एक ट्राइलैटरल एग्रीमेंट के द्वारा, जिसमें तीन लोग शामिल थे, इंडिया, ईरान और रसिया। कहाँ पर? यूरो एशियन कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था on transport in 2000। Euro Asian conference on transport 2000 में इसका आयोजन किया गया था। उसी टाइम में ये लोगों ने इस पर साइन किए थे। तभी से लेकर के Kazakhstan, Belarus, Oman, Tajikistan, Azerbaijan, Armenia और सीरिया, इन्होंने साइन कर दिया है इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ एक्सेशन, ताकि ये बिकम हो सके मेंबर ऑफ INSTC के। ये भी चाहते हैं कि हम भी इस कॉरिडोर का फ़ायदा उठाएं। जब ये पूरी तरह से ऑपरेशनल हो जाएगा, INSTC से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये रिड्यूस कर देगा फ्रेट कॉस्ट को 30%। मतलब माल की जो आवाजाही ढुलाई में जो पैसा लग रहा है, 100 रुपये जहाँ लगता था उसको अब ये 30% कर देगा, 30 रुपये ही कर देगा। जर्नी का यदि हम टाइम की बात कर लें, पहले यदि 8 घंटा लगता था तो 8 घंटा को ये और भी ज़्यादा कम कर देगा। 40% टाइम की बचत करने वाला है, क्योंकि यदि आप स्वेज कैनाल के माध्यम से माल को मंगवाते हो तो लंबा लग जाता है, ज़्यादा ईंधन लगता है, इसलिए कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाती है। वास्तविक बात यह है कि इसकी जो ज़रूरत हम महसूस कर रहे हैं, किसकी? अल्टरनेटिव रूट की, इसको गहराई से हम फील कर रहे थे पिछले साल ही, जबकि Ever Given container ship was stuck in Suez Canal. मतलब कि एक तो उधर से हमारा लाना ले जाना काफ़ी महंगा पड़ रहा है हमें, और दूसरी बात यदि उस नहर में स्वेज कैनाल के माध्यम से जो व्यापार हो रहा है वहाँ पर यदि कोई जहाज़ फंस जाए तो उस टाइम में और भी ज़्यादा समस्या पैदा हो जाती है और भी ज़्यादा माल की सप्लाई रुक जाती है। इससे ट्रैफिक जाम हो जाता है। इसके साथ साथ में जो मेडिटेरियन सी है और रेड सी के माध्यम से सामान की जो आवाजाही हो रही थी उसमें कमी आ जाती है। इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है INSTC कॉरिडोर के रूप में, ठीक है, उसको आप कैसे समझोगे? उसको आप ऐसे समझोगे कि इंडिया ऑलरेडी से चाबहार पोर्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। सेकेंड नंबर की बात है, ये कंस्ट्रक्ट कर रहा है 500 किलोमीटर का चाबहार जिद्दा Railway लाइन को। जब ये कंप्लीट हो जाएगा, इस प्रकार का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसके, इससे ये फ़ायदा रहेगा कि इंडिया एक्सेस कर पाएगा अफगानिस्तान को, सेंट्रल एशिया को। एक प्रोस्पेक्ट है ताकि स्ट्रेंथन किया जाए तालिबान गवर्नमेंट के सपोर्ट को फॉर द प्रोजेक्ट। मतलब कि एक ऐसा भी प्रोस्पेक्ट ये रखा जा रहा है कि हो सकता है तालिबान की जो गवर्नमेंट का सपोर्ट भी मिल जाए इस प्रोजेक्ट को लेकर के। इंडिया पोर्ट ग्लोबल लिमिटेड एक जॉइंट वेंचर है किसके बीच में? जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट और कांडला पोर्ट ट्रस्ट के बीच में। ये डेवलप करेगा एक बंदरगाह ईरान के अरिया बनादर पर। इरकॉन इंटरनेशनल किस प्रकार से सहयोग कर रहा है? तो ये कंट्रीब्यूट करता है ताकि कंस्ट्रक्शन किया जा सके Railway लाइन को। छठवें सातवें नंबर की बात ये है, स्पेल, स्पेशल इकोनॉमिक जोन की भी स्थापना करी जाएगी चाबहार बंदर के चारों तरफ, ठीक है, ताकि जो इंडियन कंपनीज हैं उनको अपॉर्चुनिटी मिल सके कि वो सेटअप कर सकें कई सारी इंडस्ट्रीज़ को। एग्जाम्पल के तौर पर नालको ने क्या प्रपोजल दिया है, एल्यूमिनियम के स्मेल्टर, स्मेल्टिंग का काम यहाँ पर हम करने वाले हैं। अब लाइन ऑफ जो क्रेडिट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा ईरान तक एग्जिम बैंक के द्वारा। मतलब अब ईरान भी इस, इस लोन की सुविधा का लाभ उठा पाएगा एग्जिम बैंक के द्वारा। इस प्रकार से जो I N S T C है ये प्रोवाइड करता है एक अपॉर्चुनिटी किसको, for internationalisation of India's infrastructure state. मतलब कि इस मुद्दे को, इंडिया का जो इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेट है, इस मुद्दे को इंटरनेशनल लेवल पर ये कॉरिडोर लेकर के जाता है, भारत की आवाज़ को बुलंद करता है। भारत जो है बिजनेस में लीड ले रहा है, इसके साथ साथ में जो प्राइवेट कंपनी है ना उनके लिए रास्ते खोलते जा रहा है। इस प्रकार की आवाज़ भारत की बुलंद होने वाली है। भारत नॉन अलाइनमेंट से मल्टी अलाइनमेंट की तरफ मूव कर रहा है। For India I N S T C achieve several things all at once. पहली बात यह है कि इंडिया आज के टाइम में बाईपास कर सकता है पाकिस्तान को, ताकि वो अफगानिस्तान पहुंच सके, सेंट्रल एशिया पहुंच सके और कहीं भी अपने आयात निर्यात कर सके। सेकेंड नंबर की बात यह है कि ये जो कॉरिडोर है ना, ये ये शेप देगा, आकार देगा नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर को, जो कि कॉम्प्लीमेंट रहेगा east west axis of the China led Belt and Road Initiative का। मतलब कि उसकी जो कमी है बी आर आई की, उस कमी को भारत इस रूट के माध्यम से पूरा कर लेगा। लेकिन इसको लेकर के समस्या भी है, क्योंकि इसकी जो लॉन्चिंग थी I N S T C की, इसको ओवरशैडोड किया गया, मतलब कि उपलब्धि को कम किया गया। किसके दौरान? क्वाड समिट मई के महीने में इसका आयोजन किया गया था 2022 में, जिसमें leaders of the Quad re-emphasised the principles of a free and open Indo Pacific. इस दौरान खास किसी बात को लेकर के कोई जोर नहीं दिया गया, बस यही कहा गया है कि जो हिंद प्रशांत वाला क्षेत्र है जहाँ पर बहुत सारे देश आते हैं, इसके संसाधन का उपयोग करते हैं, तेल का, मछलियों का, तो यह फ्री होना चाहिए, कभी कोई अपना यहाँ पर कब्जा न जताते रहे कि इतना एरिया है, हम आप यहाँ से वहाँ घुस गए, ऐसी बहुत सारी बातें हैं। क्वाड समिट की जो डिक्लेरेशन था वो कुछ कमिटमेंट्स हैं फ्रीडम को लेकर के, रूल ऑफ लॉ को लेकर के, territorial integrity, to reinforce a central purpose of the collective, providing the region with public goods. ऐसे कुछ इसके डिक्लेरेशन यहाँ पर बताए जाते हैं क्वाड समिट के। एक नया इनिशिएटिव डिजाइन किया गया था ताकि जो कोऑपरेशन है पूरे रीजन में, इसको हम कैसे करके गहरा कर सकें, जितने भी देश आ रहे हैं उन देशों के रिश्ते को हम कैसे मजबूत कर पाएंगे। इसी के चलते चलते maritime security, climate change, regional infrastructure में हम फोकस कर सकते हैं। इंडिया का जो फाउंडिंग रोल रहा है, इंडिया का फाउंडिंग रोल किसमें, I N S T C में और क्वाड में, ये हमारे कुछ एग्जाम्पल प्रस्तुत कर रहे हैं कि हम डिपार्चर कर रहे हैं नॉन अलाइनमेंट से मल्टी अलाइनमेंट की तरफ। ठीक है, मतलब हम अब किसी भी ग्रुप में एक शामिल हो रहे हैं। सेकंड नंबर की बात यह है that two of its partner are subject to western sanctions has not prevented India from collaborating with US, Japan, Australia. भले ही ये देश सैंक्शन का सामना कर रहे हैं, इसके बाद भी पश्चिमी जो देश है इंडिया को अपने साथ में खड़ा कर रहे हैं।
इंडिया की जो पॉलिसी मेकिंग है इंटरनेशनल अफेयर्स में हमेशा ही क्रिटिसाइज़ किया जाता है उसका कि इसका जो डिसीजन है ना उतना अच्छा नहीं है, ख़राब मोरल डिसीजन ये लेती है। डिप्लोमेटिक रिटिसेंस, ठीक है, डिप्लोमेटिक के मामले में भी अल्पभाषित इसको बताया जाता है। आइडियोलॉजिकल कन्फ्यूज़न बोला जाता है इंडिया को कि इसकी फॉरेन पॉलिसी में कुछ आइडियोलॉजिकल हमेशा कन्फ्यूज़न रहता है। अब ये सारे ही जो आलोचनाएं हैं, यदि आप इस कॉरिडोर को देख लोगे और आज की कंडीशन को देखोगे तो आप कह सकते हो कि नहीं, भारत डिसीजन भी अच्छे से ले रहा है, भारत नॉन अलाइनमेंट से मल्टी अलाइनमेंट की तरफ बढ़ते जा रहा है। लेकिन आप ये देखोगे कि आईएनएसटीसी ने उतना ज़्यादा मीडिया का अटेंशन नहीं प्राप्त कर पाया। जैसे कि क्वाड जब लॉन्च हुआ था तो उसका बहुत ज़्यादा हल्ला रहा, न्यूज़ में रहा, चर्चा में रहा। इसके साथ साथ चाइना ने एक रास्ता खोजा था B R I, belt and road initiative, ठीक है, and the new development bank. ये सारी ही चीज़ें इनकी खोज की गई, इनको लॉन्च किया गया, प्रचार प्रसार बहुत किया गया, लेकिन इस नए कॉरिडोर का ज़्यादा प्रचार प्रसार नहीं किया गया था।